nagpur शहर से कुछ ही दूरी पर पांजरी गांव है, जहां पर सरकार की जमीन पर कब्जा करने का मामला सामने आया है। यहां पर सरकार की जमीन को हड़पने का मामला सामने आया है। तालाब को मुरुम डालकर बुझा दिया है, ऐसा गांव वासियों का कहना है। सरकार की करीबन ढाई एकड़ जमीन पर कब्जा किया है, ऐसी जानकारी पांजरी गढ़ ग्राम पंचायत सदस्य द्वारा दी गई है। nagpur शहर से सटे पांजरी गांव की ग्राम पंचायत के सदस्यों व गांव के उप सरपंच द्वारा गांव के तालाब पर कब्जा करने के आरोप लगाए गए हैं। उनका कहना है कि करीबन दो से ढाई एकड़ की जमीन पर तालाब था, जहां गांव के जानवर पानी पीने जाया करते थे। साथ ही गांव वालों के लिए गांव के पास पानी का यह तालाब एक स्रोत था, लेकिन इस सरकारी जमीन को एक बिल्डर ने मुरुम डालकर बुझाया है। साथ ही उसे लोहे के तारों से बना कंपाउंड भी किया गया है। गांववासियों का कहना है कि इस मामले में तहसीलदार से लेकर पर्यावरण मंत्री, पालक मंत्री को भी इसकी जानकारी देकर ज्ञापन सौंपे गए, लेकिन अभी तक किसी भी तरह की कार्रवाई नहीं हुई है।
मी पांजरी गट ग्रामपंचायतला मागच्या वर्षी निवडून आलेला आहो. आणि इथे गुरं ढोरं पाणी पिण्यास तलाव होता गावाच्या, तर तो तलाव यांनी कोरोनाच्या पिरियडमध्ये बुजवला आहे. शासनाची मनाई होती, कुठे जायला नाही, निघायचे नाही, त्यामुळे कोणी नाही निघत होतं. बाजूला लेआउट पडलेत, करोडो रुपयाची जमीन आहे, त्या हेतूने त्यांनी तो तलाव बुजवलेला असेल ना, तीन खेडेने बुजवलेला आहे. हां, संजय मार्कंडराव तीनखेडे यांनी हा बुजवलेला आहे कोरोनाच्या पिरियडमध्ये. आणि आम्हाला माहीत पडलं की आम आम्हाला त्यांनी जाहीरनामा लावला की आम्हाला नोंद कमी करून द्या. हां, त्या त्या सातबाऱ्यावरती नोंद आहे की गुरे ढोरे पाणी पिण्यास सक्त मनाई नाही. हां, तर तेव्हा जाहीरनामा आला आमच्या ग्रामपंचायतला, तेव्हा आम्ही ऑब्जेक्शन घेतलं. हं? आणि हे अगर आमचे जसा आहे तलाव तसाच आम्हाला करून द्यावे त्यांनी. हां, किती ट्रक मुरम टाकल्या, किती रुपयाच्या टाकल्या, त्यांनी कुठून मुरम आणलेला आहे, त्याची जी एस टी रॉयल्टी वगैरे त्यांनी आम्हाला दाखवावे की चोरून आणलेला आहे. हं? असं न झाल्यास आम्ही आमरण उपोषण मांडू.
तालाब जो है ये अंग्रेजिन कालीन का है और जो हमारे दादा परदादा है वो भी हमको बताते हैं कि ये बहुत पुराना तालाब है, इसमें हमने मछलियाँ पकड़ी है, ये जानवर पानी पिलाया है, सब कुछ किया है। मगर अभी ये लॉकडाउन के पीरियड में इन ये जो बिल्डर है इन्होंने मुरुम लाके पूर्ण यानी ज़मीन लेवल कर लिया है। इसमें हमारा ऑब्जेक्शन एक ही है, हमने जो ग्राम पंचायत में जो पेपर यानी जो उन्होंने नोटिस लगाया था कि हमारी जो नोंद है वो हटा लो, मगर हमारे हमने गांव वालों से बात की और हमने मेंबर ने उस पर ऑब्जेक्शन लिया कि ये जैसा तालाब था वैसा करके दो। इसका हमने पाठपुरावा तहसीलदार, एसडीओ, पर्यावरण मंत्री, इनको सबको किया है।
इस मामले में हमारी टीम ने फोन कर बिल्डर से संवाद साधा तो उनका कहना था कि फिलहाल ये मामला न्याय प्रविष्ट है, जिसके बारे में अधिक बोलना उचित नहीं है। साथ ही गांव वासियों द्वारा किए गए आरोपों का खंडन किया। जिस तरह ये मामला है, अब देखना यह होगा कि आगे ये मामला क्या मोड़ लेता है। क्या वाकई सरकारी जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा किया गया है या नहीं, ये तो अब देखने वाली बात होगी। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.